जारखन के दुमका में पुलिस और नकसलियों के बीच मुटभेड हुई है खबरों के मुताबिक इसमें SSB का एक जवान शहीद हो गया है और चार जवान घायल हो गये है वहीं पांच नकसलियों के मारे जाने की खबर है गंभी रूप से खायल जवान को बहतर इलाज के लिए हलिकॉप्टर से राची भेजा गया है अन्य खायल हुए तीन जवानों का इलाज दुमका सदर अस्पताल में चल रहा है इसके अलाबा पांच नकसलियों के मारे जाने की भी खबर है नकसलियों के खिलाब पुलिस तथा एसेसवी जवानों का जॉइंट ओपरेशन चलाया गया था इस मुटवेड में 12-15 नकसलियों हैं जिनके खिलाब मुटवेड जारी है फिशले 3-4 दिनों से नकसलियों इलाके में डेरा डाले हुए थे मुका मिलते ही एसेसवी के जवानों पर नकसलियों ने खात लगा कर हमला कर दिया ये घटना रानिश्वर थाना के अंतरगट कटलिया के पास की है एसवी वाई एम रामेश के मुताबेक इस मुटवेड में 4-5 नकसलियों को गोली लगी है इसमें सेसवी का एक जवान शहीद हो गया है और 4 जवान खायल हो गये है इसके अलाबा उन्होंने ये भी बताया कि नकसलियों मुटवेड में खायल एसेसवी जवानों को बहतर इलाज के लिए हलिकॉप्टर से राची भेजा गया है उन्हें रेफर किया है एक और जवान को जिनके यहाँ पर हाथ में गोली लगा है जो उनको रेफर किया है सुबा बहुत नॉर्मल स्टेबल कंडिशन में थे फिर भी नहीं रिस्क लेना है बेटर इलाज के लिए डॉक्टर ने रेफर किया है और उनको राची बेजा गया है अबी जो शहीद जवान का जो निट बॉड़ी है वो हम राची बेजा गया है वो जो उनका मेडिकल प्रक्रिया है उनको राची यहाँ पर सुविधा नहीं है तो राची में सुविधा है तो उनको अपने पैतरि गाउन इस नकसली हमले में अस्दम के जवान नीरश शत्री शहीद हो गए हैं शहीद जवान नीरश शेत्री को श्रधान जी देने के लिए उसके पार्थिव शरीर को एसेसबी मुख्याले रांची ले जाया गया इसके बाद उनके पार्थी शरीर को उनके पैत्रिक गाउं भेजा जाएगा बितुन जय पांडे दुमका पिहातर खरसे को बाता है क्या है क्या है क्या है सब्सक्राइफ चल बाद बाद रजई जया है प्या है पुमका एंब तर शरी वाओ दुमका बाद बाम